तो लोगडान के समय में हम स्टूडों को बहुत परिशानी हो रही है कि हम ओनलान क्या कर सकते हैं जैसे कि लोगडान हो चुका एक वालेज भी बंद होने बंद हो गई है नहीं तो टीचर स्कूल में आ रहे हैं और हमको पता भी नहीं चल रहा है कि अब हम क्या करें तो इस व बर्त नसल्सक्ति क्योंष carta G कि अपनय जो कूल है उसको आपको जितना जीतना पढ़ना पढ़ मिल फिक्षण कुछ ओर आप यह अर्निग कर शक्तिों और ये उसको आप अपने पढ़ाई में लागा सकती हो और अवको अपने आपको और एंपकर उपर सकते हैं तो जो सबसे पहली मेंने एक लिस्ट बनाई है वहाँ लिखा हुए तो देखिए तो मैं पहली बात बता दो कि आप आपना जो यूटूब चैनल है वो जरू स्टार्ट कर से सकते हैं यह कि मैंने भी जब लोगडान लगा था तब ही मैंने अपना यूटूब चैनल स्टाट किया मेरे अभी तब अर्निंग स्टाट नहीं हुई क्योंकि यूट्व आपकी जो होई तो पहले आपको बहुत सारी वीडियो बरानी पर इंगे यहाँ पर रहना परेगा अगर आपने रेगुलर यहाँ पर नहीं रहते तो आपकी जो विडियो यह वह रांक में नहीं आती और आपको याद यहां नहीं होना मेंने बहुत सारी मुट्वेशनल वीडियो भी बना है आप मेरे यूटूब चैनल पर जाके देख सकते हो मैं अभी 11 प्लास में हुँ लेकिन मैं यूटूब चैनल स्टाट किया और लोगडाउन में क्यों क्यों कि लोगडाउन में आप हमारी जो स्कूल हो बंद हो चुकिये लेकिन हम उस्यार नहीं कर सकते हैं आप अपने यूटूब चैनल जरू स्टाट किजिए नंबर सेकंड पर जो आती हो वह है अमेजान पी आपिलेट मार्केटिंग अमेजान फिलिपकार बहुत सारे एपले ऐसी एपलीकेशन जो आपिलेट मार्केटिंग को मतलब कि आपको क्या करना है आप तर ऑफिसों को पर जट आपको प्रोडोक्ट करना है और चारप अपलेट मार्किटिंग की चैनल शud mois beetle लिंक वहान उसे क्रे एक इसे नल्रहा रख सकता है यूजए जानल तो कुछ चंवीचन मिल जाता है तो कुछ क्रिङते हैं लिंक को श्यएकर करना अपने उस लीमें क किसाब नंबर थर्ड पे जो आती है वह फ्रीलांसिंग अगर आपके पास कोई स्किल से अगर आपको डिजाइन आती है आपको शॉप्टेर बनाने आते हैं आपको जो भी कुछ आता है आप अपने फ्रीलांसिंग का अकाउंट खोले और वहाँ से जो बड़ी-बड़ी कंप एक फॉर्द पर आती है आप शेर मार्केट को भी स्टाट कर सकते हो लोगों को लगता है कि अगर अलगा है मार्केश के सब्सक्राइब आता है डाए कि पादर के बढ़ गया है यह वह जो जोग है केमीकल के जो स्टॉक से वह ज्यादव बढ़ गये थी वही वेक्षिन करता हूँ फ्रीलांसिंग तो नहीं करता है लेकिन यूटीब चैनल मेरा स्टार्ट है जो नमबर फिप्ट पर आती है वह कि आप जो अगर आपको बास टीचिंग किया पर आपकिसी सब्जेक्ट में अगर आप मास्टर हो तो आप अपने स्टुडेंट है उसे ऑनलाइन भी पढ़ सकते है आप अपना यूटीब चैनल स्टार्ट कर सकते है और जो अनकेडमी है वह भी अगर आप आप पढ़ा लेते हो किसी को मराटी हिंदी कोई भी लेंग्योज नो तो उनको एक अप्लिकेशन है अनकेडमी का वह आपे जाके आप रेजिस्टर कीजिए अपना ए अंकेडमी दिद्वक्ति है वह स्टा मतलब क्या अपनी वेपसे स्टार्ट कर सकति हो थैसे की ब्लोगर अगर आपने ब्लोग स्टार्ट क्या तो आप उससे रेकर स Tapi या आपके जो जो यो व्को पसनदे और यह आप वहाप इधाली ए उससे अपने श्टिकर गरोग कर सकते अगर आपका ब्लॉग अच्छे से वाइरल हो जाता है तो आप उससे एड़ भी लागा सकती है गूगल एड़ भी अग्लोगर पर लग जाती है अगर आपको फोई वेबसेट साथ स्टार्ट करते है तो उसके भी गूगल आप लागा सकते हो और उससे बहुत अच्छा निक क सकते हो और आप याप एक कुछ भी अपको लॉगड़ान में ही यह सब चीजी हो जाएती है आपको ज्यादा कुछ एक्क्यूपमेंट की भी ज़रूत नहीं है और ज्यादा कुछ ज्यादा टेंशन भी लेने की ज़रूत में हाँ अगर आपको यूटूब चैनल स्टार्ट कि अगर आपने किसी को देखकर यूटूब चैनल स्टार्ट किया तो ज्यादा लॉंग नहीं होता मुझे टेक चैनल पसंद है मैं टेक से ही रिलेटल में आपका करनेर बानाना चाहता हूँ इसलिए मैं टेक से रिलेटल मेरा यूटूब चैनल है और मैं इसे अच्छी तर नहीं कर सकती है यह उसका फाइदा होता है मैं आपको सबसे पर लिस्ट बाता देतों कि मैंने आई सुले में क्या बाता है सबसे पहले बाता है मैंने आपको यूटूब चैनल स्टार्ट करनें आपको फ्रीलांसर करना है शेयर मार्केट भी करना है आप आनलें भी टीचिं सबस्क्राब किजिए अगर आपको लगता कि में इस घर यक टपिप के ऊपर एक डेडिकेटीव डिवेडियो उना हो तो मुझे इस वीडियो पर 15 लाइक चाहिए अगर वीडियो पसंद आता है तो प्रिस लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारे हेल वडियों की नोटिपेशनां को सबसे भीले मिल चेके जहें जे भारत